आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही टेस्टी परवल गार्लिक फ्राई लेके आई हूँ, जिसे मैं दो तीन मसालों के साथ बनाऊँगी। ये बहुत ही अच्छी बन के रेडी होगी। इसके लिए मैंने हाफ़ के जी परवल लिया है और उसे मैंने धो के अच्छे से ले लिया है। अब इसे किसी चाकू की सहायता से ऐसे खरोंचते हुए इसकी पतली वाली जो छिलके होते हैं उसे मैं निकाल लूँगी ऊपर से और दोनों साइड को मैं इस तरह से कट कर दूँगी। दोनों साइड कट करने के बाद बीच से मैं इसे इस तरह से चीरा लगाऊँगी और उसके बाद मैं इसके चार टुकड़े कर लूँगी। इस तरह से चार टुकड़े करके रख लें और सारे परवल को अच्छे से धो के एक साइड में रख लें। इधर कढ़ाई मैंने गैस पे रखा है और उसमें मैं दो टेबल स्पून ऑयल डालूँगी और उसी में मैं पंचफोरन ऐड करूँगी, जिसमें कि मैं मेथी, सौंफ, सरसों और अजवाइन मंगरेल ये डाला है और इसे मैं दो छोटे चम्मच डालूँगी। जब हमारा पंचफोरन हल्का ब्राउन होने लगेगा और अच्छे से चटक जाएगा तब मैं इसमें परवल को छोड़ दूँगी। सारे परवल को आप इस तरह से ऑयल में डाल दें। सारे परवल डाल देने के बाद इसे अच्छी तरह से धीरे धीरे चलाते हुए दो से तीन मिनट तक हाई टू लो फ्लेम पर इसे भूनती जाएँ। देखिए हमारा परवल जो है वो थोड़ा सॉफ्ट हो गया है और थोड़ी सी कलर भी इसकी चेंज हो गई। तो इस टाइम में आप डेढ़ चम्मच इसमें मैंने गार्लिक का पेस्ट डाला है। थोड़ी सी मैं इसमें हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। कश्मीरी लाल मिर्च मैंने कलर के लिए डाला है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इस तरह से आप इसे अच्छे से मिक्स कर दें। सारे मसाले जब परवल में मिक्स हो जाए तो इसे ढक्कन ढक से ढक के दो से तीन मिनट तक अच्छे से पक जाने दें। बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे अच्छे से पकने दें। परवल जब आपके बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से गल जाए तब आप इसे एक बार चेक कर लें। परवल हमारी बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है, फिर भी मैं इसे एक मिनट के लिए ढक के और पका लूँगी, जिससे कि ये पूरी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। तो परवल हमारी बहुत अच्छे से पक गई है। अब एक मिनट और मैं इसे भून लूँगी अच्छे से। सारी सब्जियों को भूनने के बाद देखिए मसाले जो हैं वो साइड से तेल छोड़ने लगे हैं। अब मसाले तेल छोड़ने लगे हैं तो इस वक्त मैं एक चम्मच इसमें चावल का आटा डालूँगी और उसे मैं अच्छे से परवल में मिक्स कर दूँगी। परवल में जब आटे अच्छे से मिक्स हो जाएँगे, एक से दो मिनट फ्राई करने के बाद देखिए सारा जो परवल में हमारा मसाला है बिल्कुल सेपरेट हो गया है और अच्छे से लिपट गए हैं परवल में। तो अब मैं इसे इस तरह से निकाल दूँगी। ये परवल बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी लगती है। मैं आशा करती हूँ आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आएगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आप अपना कमेंट हमें ज़रूर लिख भेजें।